So guys, आज के इस वीडियों में हम बात करने वाले हैं Samsung के तरफ से आने वाले एक नए अपकमिंग स्मार्टफॉन के बारे में अगर आप भी दोस्तो Samsung यूजर है और आप Samsung की तरफ से A-事情 के अन्दर आने वाले Samsung Galaxy A-54-5G स्मार्टफॉन का वेट कर रहे थे तो finally दोस्तो आप सबका wait up खत्म हो चुका है क्योंकि ये smartphone 16 मार्च को इंडियन मार्केट के अंदर launch होने वाला है phone के regarding दोस्तो सभी information और design बगरा निकल कर सामने आए है इसके साथ दोस्तो इस smartphone का एक poster भी निकल कर सामने आए है जिसे smartphone की launch date के बारे में information हमें मिली है तो आज किस वीडियो में गईस हम बात करेंगे smartphone के सभी specs के बारे में इसकी design के बारे में इसके साथ ही गईस हम बात करेंगे कि ये smartphone आपको इंडिया में किस price पर देखने को मिल सकता है तो स्वागत अब सबका tech रोच पर जानकारी के लिए वीडियो में अंट तक बने रहें और दोस्तो चनल पर परिवर आए हैं तो subscribe कर लीजिए ताकि आप कुछ तेरेक टैक वीडियो मिलती रहें तो दोस्तो जैसा कि आप सबको मालुम है कि Samsung की एस स्रीज Camera संटे की स्मार्टफोन की स्रीज है और इस स्रीज के अंदर आपको budget segment के अंदर काफी कमाल की स्मार्टफोन की स्मार्टफोन काफी बड़िया specs के साथ में देखने को मिलते हैं अब इसी सीरीज के अंदर दोस्तों Samsung के तरब से जल्दी एक नया smartphone market के अंदर आने वाला है तो फटावट से बात करते हैं दोस्तों इस smartphone की सबी specs के बारे में और देखते हैं इसकी कैसा smartphone ही आप सब के लिए रहेगा अगर first of all दोस्तों हम बात करते हैं smartphone की design के बारे में तो आप देख सकते हैं screen पर कि इस smartphone की design है वो निकल कर सामने यहाँ चुकी है जिसके rear side में आपको plastic की body दी गई है तिर पर rear camera यहाँ पर आपको मिलेगा इसके साथ ही गई इस front side में एक बड़ी display पंचल के cutout के साथ में आपको मिलेगी तो overall दोस्तों यहाँ पर design की मामले में ज़्यादा changes नहीं किये गए हैं तो वही same type की in hand feeling यहाँ पर भी आपको मिलेगी अगर design के बाद दोस्तों हम nest बात करते हैं smartphone के अंदर display के बारे में तो यहाँ पर गईस आपको 6.5 इंचिस की एक AMOLED दिस्पले देखने को मिलेगी जो कि full HD plus resolution और 120 Hz के reference rate के साथ में आएगी तो brightness और colors बगरा दोस्तों यहाँ पर आपको काफी बड़िया देखने को मिलेंगे और काफी कमाल का view experience आप यहाँ पर expect कर सकते हैं अगर display के बाद दोस्तों हम nest बात करते हैं smartphone के अंदर performance के बारे में यहाँ पर आप performance के मामले में काफी अच्छी expectations रख सकते हैं और काफी कमाल की performance के इस यहाँ पर आपको मिल जाएगी अगर next बात करते हैं दोस्तों smartphone के अंदर camera setup के बारे में तो यहाँ पर guys आपको rear side में तरपर rear camera दिया जाएगा जिसका man sensor रहेगा 50 Megapixel का जो की OS के support के साथ में आएगा साथी 12 Megapixel का ultra wide angle lens और 5 Megapixel का macro sensor यहाँ पर आपको मिलेगा और अगर front camera के बात करें guys तो ऐसे leaks नकल कर सामने आए हैं कि यहाँ पर आपको front side में पंचल के cutout के अंदर 32 Megapixel का selfie camera देखने को मिलेगा तो selfies वा video calling वगरे दोस्तों काफी कमाल की आप यहाँ पर कर सकेंगे अगर cameras के बाद दोस्तों हम nest बात करते हैं स्मार्टफोन के अंदर battery के बारे में तो यहाँ बैटरी के बारे में तो यहाँ बैटरी देखने को मिलेगी जो की 25 Watt तक की fast charging support के साथ में आईगी तो बैटरी दोस्तों काफी बड़ी है तो बैटरी बैगब भी काफी कमाल का यहाँ पर आपको मिलेगा साथी 25 Watt की fast charging है तो काफी जल्दी स्मार्टफोन को charge भी यहाँ पर आप कर सकते हैं अगर स्मार्टफोन के कुछ और features के बारें बात करते हैं तो fingerprint scan का support यहाँ पर आपको on screen देखने को मिलेगा साथी type C का support भी गई से यहाँ पर आपको मिल जाएगा इसके बात करते हैं दोस्तों इस स्मार्टफोन की pricing के बारे में तो phone की pricing हो सकती है प्रॉक्स 30 था यून के आसपास इसके साथ ही दोस्तों यह स्मार्टफोन 16 मार्च को इंडिया के अंदर लॉंच होने बाला है सबी specs के बारे में आप वह तक आप इस phone को लेने में इंटरस्टेट होंगे अगर आपको कोई और भी कमेंट हो गई तो आप वो भी लिख सकते हैं फिलाल इस वीडियो में अगर वीडियो चलगा हो तो वीडियो के लाइक कर दीजियो और दोस्तों चैनल पर वहली बराए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप कुछी द्रेक टैक वीडियो मिलती रहें मैं मिलता हूं आपको नैस वीडियो अप तक के लिए लीडियो